दोस्तों, क्या आपके वीर्य में भी बदबू आती है? क्या आपके वीर्य पीले कलर का आता है या अदर कलर का आता है? अगर शुद्ध वीर्य की कलर होता है स्फटिक यानी फिटकरी के समान, आयुर्वेद में माना गया है कि आयुर्वेद के अगर हम चरक ग्रंथ में भी चेक करेंगे ना तो उसमें कलर बताया गया है स्फटिक यानी फिटकरी के समान का कलर ही शुद्ध वीर्य का कलर होता है और उसमें सुगंध आती है। लेकिन आपके अगर वीर्य में बदबू आती है, आपका वीर्य अगर पीले कलर का आता है या लाल कलर का आता है, तो आपके लिए वीडियो बहुत काम की है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं हूं आयुर्वेदिक Dr.Mukul sharma और मैं इस चैनल पर आपके आपके शरीर को स्वास्थ्य संबंधित जानकारी देता हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपनी जो भी समस्या है मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा आपकी समस्या के ऊपर। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं आज वीर्य में बदबू और वीर्य के कलर में चेंज आने पर हमें क्या करना चाहिए। और सबसे पहले इसका कारण जान लेते हैं हम, क्योंकि बिना कारण के कोई समाधान आपको समझ नहीं आएगा। हर इंसान ये चाहता है हमें पता तो चले प्रॉब्लम क्यों आई हमें, ऐसे क्या करेंगे। साथ में कुछ परहेज बताऊंगा जो ज़रूरी है आपको करना, क्योंकि बिना परहेज के आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। खासकर अगर आपको ये प्रॉब्लम है जो मैंने दोनों बताई है, तो ये इसमें परहेज करने बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले कारण दोस्तों, अगर ज़्यादातर मास्टरबेशन, अति मास्टरबेशन करने से या ज़्यादा नाइटफॉल होने की वजह से, डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब होने से, अति अत्यधिक अल्कोहल पीने से, ज़्यादा धूम्रपान करने से, कोई नशा ज़्यादा करने से, इसकी वजह से हमारे स्पर्म में इन्फेक्शन हो जाता है। और इन्फेक्शन होने की वजह से यानी ग्लैंड्स कमज़ोर हो जाती हैं। और वो इन्फेक्शन ही अगर आप जांच भी कराएंगे ना उसकी स्पर्म की, उसमें पस सेल बढ़ी हुई होंगी, पस सेल बढ़ी हुई होंगी तो वो इन्फेक्शन को दर्शाता है। तो आपका इन्फेक्शन की वजह से प्रॉब्लम आती है। अब आप सोचते हो कोई कोई इन्फेक्शन तो हम कोई भी एलोपैथिक दवाई से खा के या एंटीबायोटिक खा के ठीक हो सकते हैं, लेकिन ये आपकी गलतफहमी है। कभी भी स्पर्म में इन्फेक्शन हो या स्पर्म काउंट बढ़ाने हो तो आपको अंग्रेजी दवाइयों की तरफ कभी भूल भूल के भी मत जाना है, कभी भी भूल के नहीं जाना है, ठीक है। तो हमें आगे बात करेंगे कि आपको क्या परहेज रखने हैं और उसके बाद हम बताएंगे आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या बेटर होगा आपको ये सही करना है, कैसे इसका इलाज हो सकता है, वो सब इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा, तो ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हम इसमें क्या नहीं खाएंगे। सबसे पहले वही नशा छोड़ दो, अगर करते हो तो, नहीं करते तो बहुत बढ़िया है। फिर बात करते हैं क्या सोयाबीन, सोयाबीन से बनी हुई चीज़ें बंद कर दो, चाहे सोयाबीन तेल, सोयाबीन रिफाइंड ऑयल, सोयाबीन बड़ी। आजकल जिम करने वालों को ज़्यादा जुनून चढ़ा हुआ है, सोयाबीन बड़ी खाते हैं और प्रोटीन लेंगे उससे, लेकिन वो प्रोटीन उनको नपुंसक बना रहा है वो उनको नहीं पता, वो अलग चीज़ है। फिर हम बात करते हैं कि और क्या कर सकते हैं। मार्केट का फास्ट फूड बिल्कुल बंद करिए, उसमें ऐसे ऐसे केमिकल, ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको नपुंसक बनाने में बहुत कारगर होती है और स्पर्म क्वालिटी डिक्रीज करती हैं, ना कि इंक्रीज करती हैं। ओके, तो पिज़्ज़ा, बर्गर ये सब बंद कीजिए, ये आपके लिए नहीं है। रोज़ रोज़ आप दोनों टाइम रोटियां ना खाएं। अगर आप रोज़ खाते हैं रोटियां तो हफ्ते में दो दिन चावल ज़रूर खाएं, एक दिन सिर्फ आपको उपवास भी रखना चाहिए महीने में कम से कम। इससे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को आराम मिलता है और इससे स्पर्म क्वालिटी भी मेंटेन होती है। ओके, अब हमें करना क्या है, इस पे आते हैं, हमें क्या खाना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले रोज़ अगर आपको इन्फेक्शन है, आंवला पाउडर खाइए रोज़ आधा आधा चम्मच सुबह शाम गर्म पानी के साथ। ओके, फिर इसके बाद क्या करना है आपको, दूध पीना है रोज़ घी मिला के, इससे बढ़िया रहेगा, इन्फेक्शन में कमी आएगी जो आंवला पाउडर खाओगे उसके बाद। रोज़ सुबह रनिंग करनी है आपको कम से कम भी तीन चार किलोमीटर रेगुलर। रनिंग नहीं कर सकते हो तो वॉक करो, कुछ तो करो। सुबह जल्दी उठो, रात को जल्दी सोना स्टार्ट करो, इससे भी आपके स्पर्म काउंट पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। आपको लगता होगा इससे क्या फ़र्क पड़ता है, नहीं लग पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है। रेगुलर फ़ोन दो तीन घंटे से ज़्यादा दिन में ज़्यादा से ज़्यादा तीन घंटे फ़ोन यूज करो, इससे ज़्यादा अपने फ़ोन को दूर रखो। आज के समय इससे निकलने वाली ऐसी रेडिएशन किरणें आपके शरीर में बहुत ज़्यादा स्पर्म को वीक कर रही हैं और आज के समय इसलिए छः व्यक्तियों में वर्ल्ड में एक व्यक्ति बाप नहीं बन सकता। इसके बारे में मैंने वीडियो में बताया है बहुत सारी, और आगे आने वाले वक्त में वो छः व्यक्ति से दो, दो से तीन होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगने वाला, अगले दस साल में हो जाएगा जहाँ तक चल रहा है इस वक्त ऐसे पेशेंटों की संख्या बढ़ती जा रही है। फिर हम बात करते हैं कि ये तो हो गया नॉर्मल treatment. अगर आप चाहते हैं परमानेंट treatment, आप चाहते हैं कि सर हमें तो इसका परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए, हमारा पूरा शरीर बर्बाद हो चुका है, अगर आपको कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम है, अगर आपको और भी कदर कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुझे इस नंबर पर संपर्क कीजिए, आपको इलाज मैं दूंगा। ये याद रखिएगा, यहाँ नुस्खे नहीं बताए जाएंगे इस नंबर पे, सिर्फ इलाज की जानकारी दी जाएगी, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अदर जानकारियों के लिए। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।